नमस्कार दोस्तों, BHASHA JANKARI चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, बांग्ला लैंग्वेज सीखने के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन घंटी दबाएं ताकि आपको जो है बांग्ला लैंग्वेज की वीडियो मिलेगी और आप जो है बेहतरीन तरीके से बोलना सीख सकेंगे। आइए शुरू करते हैं।
क्या और कोई आदमी आया था? आर की केउ ऐसे छिलो। क्या और कोई आदमी आया था? आर की केउ ऐसे छिलो। क्या को बोलेंगे की, आर मीन्स होता है और, केउ मीन्स होता है कोई, ऐसे छिलो मतलब होता है आदमी आया था। क्या और कोई आदमी आया था? आर की केउ ऐसे छिलो। इस वीडियो के आखिरी तक बने रहिएगा, तभी आपको जो है पूर्ण रूप से नॉलेज होगा। यदि वीडियो स्किप करेंगे तो आपको पूर्ण रूप से नॉलेज नहीं होगा। और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। मेरे घर में हर एक बीमार है। आमार बाड़ीते सबाई असुस्थ। मेरे घर में हर एक बीमार है। आमार बाड़ीते सबाई असुस्थ। आमार मतलब होता है मेरे, बाड़ीते मतलब होता है घर में, सबाई मतलब होता है हर एक, असुस्थो मतलब होता है बीमार है। मेरे घर में हर एक बीमार है। आमार बाड़ीते सबाई असुस्थ। इस तरह से आप बोलना सीखिए, बहुत कम समय लगेगा, मैं गारंटी के साथ सिखाता हूँ। वो सारा समय बाग में रहे, ओरा या तारा सब समय बागाने छिलो। वो सारा समय बाग में रहे, ओरा या तारा सब समय बागाने छिलो। यहाँ पर जो है समय को हम कैसे बोलेंगे? समय। ओ को बोलेंगे ओरा या तारा है, दोनों प्रकार से जो है बोल सकते हैं। सारा को बोलेंगे सब, समय को बोलेंगे समय, बाग में बागाने, छीलो मिस हो जाएगा रहे। हमने सारे बाग का चक्कर लगाया। आमी पूरो बागाने चारदिक घुरे छिलाम। हमने सारे बाग का चक्कर लगाया। आमी पूरो बागानेर चारदिक घुरे छिलाम। हमने को बोलेंगे आमी, पूरो मतलब सारे, बागानेर मतलब होता है बाग का, चारदिक मतलब होता है चक्कर, घूरे छिलाम मतलब लगाया। हमने सारे बाग का चक्कर लगाया। आमी पूरो बागानेर चारदिक घुरे छिलाम। बुरी आदतें शुरू में ही रोक देनी चाहिए। खाराप अभ्यास शुरुते बंध करा उचित। बुरी आदतें शुरू में ही रोक देनी चाहिए। खाराप अभ्यास शुरुते बंध करा उचित। बुरी आदतें मतलब हो जाएगा खराब अभ्यास मतलब हो जाएगा बुरी आदतें। शुरू में ही, शुरू ते यानी हो जाएगा शुरू में ही, बंधो मतलब हो जाएगा रोक देनी चाहिए, करा उचित। बुरी आदतें शुरू में ही रोक देनी चाहिए। खाराप अभ्यास शुरुते बंध करा उचित। डाकू अभी तक नहीं पकड़े गए। डाकातरा एखोनो धरा पड़ेनी। डाकू अभी तक नहीं पकड़े गए। डाकातरा मतलब हो जाएगा डाकू, एखोनो मतलब होता है अभी तक, धौरा पड़ेनी मतलब नहीं पकड़े गए। डाकू अभी तक नहीं पकड़े गए। डाकातरा एखोनो धरा पड़ेनी।
मुझे इस बात का पता लग गया, আমি এটা সম্পর্কে জানতে এসেছি। मुझे इस बात का पता लग गया, আমি এটা সম্পর্কে জানতে এসেছি। আমি मतलब होता है मुझे, এটা সম্পর্কে जानते मतलब इस बात का पता, लग गया को बोलेंगे এসেছি। मुझे इस बात का पता लग गया, আমি এটা সম্পর্কে জানতে এসেছি। उसने जीवन के बहुत उतार चढ़ाव देखे हैं। তিনি জীবনের অনেক উত্থান পতন দেখছেন। उसने जीवन के बहुत उतार चढ़ाव देखे हैं। তিনি उसने हो जाएगा, जीवनेर मतलब जीवन के, अनेक मतलब होता है बहुत, उत्थान पतन मतलब होता है उतार चढ़ाव, देखछेन मतलब देखे हैं। यहाँ कोई नहीं आया, एखाने केउ आसेनी। यहाँ कोई नहीं आया, एखाने केउ आसेनी। एखाने मीन्स होता है यहाँ, केउ मतलब होता है कोई, आसेनी मतलब होता है नहीं आया। यहाँ कोई नहीं आया, एखाने केउ आसेनी। इस घर की हर एक वस्तु आपके लिए हाजिर है। এই বাড়ির সব কিছু আপনার জন্য উপস্থিত। इस घर की हर एक वस्तु आपके लिए हाजिर है। এই বাড়ির সব কিছু আপনার জন্য উপস্থিত। এই বাড়ির मतलब होता है इस घर की, सब किछु यानी हर एक वस्तु या हर एक चीज, আপনার मतलब होता है आपके, জন্য उपस्थित यानी लिए हाजिर है। इस घर की हर एक वस्तु आपके लिए हाजिर है। এই বাড়ির সব কিছু আপনার জন্য উপস্থিত। यह वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों में खूब ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। यदि हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन घंटी दबा लें। नमस्कार दोस्तों, धन्यवाद।